तो आज हम बात करेंगे chapter number two states of matter की। हम लास्ट वीडियो के अंदर चैप्टर वन को पढ़ चुके हैं और हमने चैप्टर वन के अंदर सारे टॉपिक्स को डिस्कस कर लिया था। चैप्टर वन में हमने मैटर का तज़किरा किया था, आज मैटर की स्टेट्स के बारे में बात करेंगे। तो हम लोग मैटर की स्टेट्स के बारे में बात करते हैं। मैटर की फोर स्टेट्स हैं। सबसे पहली जो मैटर की स्टेट है वो है सॉलिड, दूसरी मैटर की स्टेट है लिक्विड, और तीसरी मैटर की स्टेट है gases, और फोर्थ स्टेट इज प्लाज्मा। क्योंकि हम MDCAT के लिए पढ़ रहे हैं तो MDCAT की कोर्स आउटलाइन के हिसाब से हम प्लाज्मा को फर्दर डिस्कस नहीं करेंगे। हमें रिस्ट्रिक्ट करना पड़ेगा अपने आप को सॉलिड, लिक्विड और gases तक। तो आइए ज़रा सॉलिड, लिक्विड, gases के बिहेवियर्स को जानने की कोशिश करते हैं। सॉलिड, लिक्विड और gases के बिहेवियर्स। सबसे फर्स्ट सबसे फर्स्ट बिहेवियर के अंदर हमें ये समझना है कि सॉलिड्स की शेप कैसी होती है। तो सॉलिड्स की शेप बेटा फिक्स होती है, सॉलिड्स की शेप फिक्स होती है जिसको हम लोग डेफिनेट भी कह सकते हैं। लिक्विड्स की शेप की बात की जाए तो लिक्विड्स की शेप फिक्स नहीं होती, उसको जिस कंटेनर में डाला जाए वो उस कंटेनर की शेप एक्वायर कर लेता है। तो लिक्विड्स की शेप इनडेफिनिट होती है। और अगर gases की बात की जाए तो gases की शेप भी फिक्स नहीं होती, इनको जिस कंटेनर के अंदर रखा जाएगा, जिस सिलेंडर के अंदर रखा जाएगा, तो ये उस सिलेंडर की शेप को एक्वायर कर लेंगे। तो हमारे पास सिलेंडर की शेप को एक्वायर करने की वजह से या किसी भी कंटेनर की शेप को एक्वायर करने की वजह से इन gases की शेप को इनडेफिनिट कहा जाएगा। अगर हम वॉल्यूम की बात करते हैं तो सॉलिड्स का एक फिक्स्ड वॉल्यूम होता है, ना ये उससे ज़्यादा जगह ऑक्यूपाई करते हैं और ना ही उससे कम। तो सॉलिड्स की सॉलिड्स का जो वॉल्यूम है वो भी डेफिनेट होता है, फिक्स होता है। लिक्विड्स की बात की जाए तो लिक्विड्स का वॉल्यूम भी फिक्स रहता है। जैसे कि अगर आपके पास एक लीटर वाटर है, अगर आपके पास एक लीटर पानी है तो आप एक लीटर पानी को आप कैन के अंदर रखें, गैलन के अंदर रखें या आप इसको आ, किसी टब के अंदर रखें तो वो एक लीटर ही रहेगा। वो अपनी हाइट बढ़ा के पानी अपना वॉल्यूम नहीं बढ़ा देगा। पानी की हाइट नहीं बढ़ेगी, या तो पानी की लेंथ बढ़ेगी या पानी की विड्थ बढ़ेगी। अगर आपने पानी को ग्लास के अंदर डाला तो पानी की हाइट बढ़ जाएगी, यानी कि ओवरऑल जो इसका वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम सेम रहेगा। जिस तरीके से भी आप वॉल्यूम ले लें, पानी का वॉल्यूम या किसी भी लिक्विड का वॉल्यूम रहेगा वो फिक्स रहेगा, वो चेंज नहीं होगा। तो इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो लिक्विड्स है, लिक्विड्स का वॉल्यूम फिक्स रहता है। हाँ, अगर gases की बात की जाए तो gases के मॉलिक्यूल्स के दरमियान में क्योंकि गैप्स बहुत ज़्यादा होते हैं और इनकी डिफ्यूजिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो इनको जिस कंटेनर के अंदर रखा जाए इस पूरे कंटेनर का पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेते हैं।
यानी कि अगर आप इसको एक छोटी बॉटल के अंदर बंद कर देंगे गैस को, तो गैस उस वॉल्यूम के अंदर भी, उस छोटी सी बॉटल के अंदर भी पैक हो जाएगी। और अगर आप गैस को, परफ्यूम को अगर आप स्प्रे करके पूरे कम, कमरे के अंदर स्प्रे करेंगे तो पूरे कमरे के अंदर वो फैल जाएगा, यानी जितना भी वॉल्यूम कंटेनर का होगा वो पूरा का पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि गैसेस का अपना कोई वॉल्यूम फिक्स नहीं होता, वो कंटेनर का वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेता है। तो हम कह सकते हैं कि गैसेस का वॉल्यूम जो होता है वो इनडेफिनिट होता है। अगर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन की बात की जाए तो सॉलिड्स के मॉलिक्यूल के दरमियान में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। सॉलिड्स के मॉलिक्यूल एक दूसरे को बहुत स्ट्रांगली अट्रैक्ट करते हैं और स्ट्रांगली एक दूसरे को जोड़ के रखते हैं, इनके दरमियान में बाइंडिंग फोर्स बहुत ज़्यादा होती है। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि सॉलिड्स के मॉलिक्यूल्स के दरमियान में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ज़्यादा है। अगर लिक्विड्स की बात की जाए तो लिक्विड्स के मॉलिक्यूल के दरमियान में भी, लिक्विड्स का जो क्लस्टर होता है उसके मॉलिक्यूल्स के दरमियान में भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होती है। इसीलिए लिक्विड्स की भी intermolecular force of attraction high ही होगी, यानी बहुत ज़्यादा होगी। जबकि गैसेस के मॉलिक्यूल्स की बात की जाए तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स के दरमियान में कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या कोई फोर्स ऑफ रिपल्जन नहीं होती according to kinetic molecular theory. अब ये मैंने क्यों वर्ड ऐड किया है, क्योंकि ये थोड़ा कंट्रोवर्शियल है, इसको हमें फर्दर आगे डिस्कस करना है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं कि जो लिक्विड्स हैं इनके दरमियान, इनके मॉलिक्यूल्स के दरमियान में intermolecular force of attraction negligible होती है। एक second, intermolecular force of attraction यहाँ पर बहुत ही कम होती है according to kinetic molecular theory. Kinetic molecular theory theory के हिसाब से इनके दरमियान में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम हो, आ, बिल्कुल भी नहीं होती या बहुत ही कम होती है। ऐसा क्यों है, इसको नेक्स्ट टॉपिक के अंदर डिस्कस करते हैं, थोड़ी देर के लिए इस पर वेट करते हैं। यहाँ पर अगर पैकिंग की बात की जाए तो सॉलिड्स, क्योंकि सॉलिड्स बहुत टाइटली पैक्ड हैं इसलिए सॉलिड्स की पैकिंग बहुत टाइटली पैक्ड वाली होगी, जबकि लिक्विड्स के मॉलिक्यूल के दरमियान में भी सॉलिड्स के सॉलिड्स के मॉलिक्यूल के दरमियान में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, इसीलिए उनके मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से टाइटली पैक्ड होंगे। लिक्विड्स के मॉलिक्यूल्स में भी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, तो इसीलिए लिक्विड्स के मॉलिक्यूल्स भी टाइटली पैक्ड होंगे। अगर गैसेस के मॉलिक्यूल्स की बात की जाए तो गैसेस के मॉलिक्यूल के दरमियान में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं है, इसीलिए उनके दरमियान में, मॉलिक्यूल्स के दरमियान में कोई डिपेंडेंसी नहीं होती, मॉलिक्यूल्स टाइटली पैक्ड नहीं होते बल्कि एक दूसरे से काफ़ी दूर दूर होते हैं। तो आइए इसको लिख लेते हैं कि सॉलिड्स के मॉलिक्यूल्स बहुत टाइटली पैक्ड होते हैं। अगर लिक्विड्स की बात की जाए तो लिक्विड्स के मॉलिक्यूल भी काफ़ी क्लोजली पैक्ड होते हैं, क्लोजली पैक्ड। और अगर गैसेस के मॉलिक्यूल्स की बात की जाए, they are very far from each other, ये एक दूसरे से काफ़ी दूर दूर होते हैं, they are very far from each other.
अच्छा, अगर सॉलिड्स के प्रेशर की बात की जाए तो सॉलिड्स का प्रेशर नहीं होता इतना, लेकिन उसका वेट बहुत ज़्यादा होता है। तो सॉलिड्स का प्रेशर कम होता है, सॉलिड्स का प्रेशर कम होता है, लेकिन इसका वेट बहुत हाई होता है। अगर लिक्विड्स की बात करें तो लिक्विड्स का प्रेशर मॉडरेट होता है, लेकिन अगेन लिक्विड्स का वेट बहुत हाई होता है। तो लिक्विड्स का वेट काफ़ी हाई होता है, लिक्विड्स का वेट बहुत ज़्यादा होता है और प्रेशर जो है लिक्विड्स का वो भी मॉडरेट होता है, यानी कि सॉलिड्स के प्रेशर से काफ़ी ज़्यादा है। अगर Gases के प्रेशर की बात की जाए तो Gases का प्रेशर एक्सट्रीमली हाई होता है, लेकिन Gases का कोई वेट नहीं होता। Gases का प्रेशर एक्सट्रीमली हाई हो हाई होता है, एक्सट्रीमली ज़्यादा होता है, लेकिन Gases का कोई प्रेशर नहीं, Gases का कोई वेट नहीं होता। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Gases का कोई वेट नहीं होता या बहुत ही कम वेट होता है, जिसको हम नेग्लिजिबल काउंट कर सकते हैं, कंसीडरेबल बिल्कुल नहीं होता। यहाँ पर लिख दिया कंसीडरेबल नहीं होता, नेग्लिजिबल होता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं बेटा स्टूडेंट्स, हमारे पास सॉलिड्स की डेंसिटी की बात करते हैं। सॉलिड्स की डेंसिटी देखिए, सॉलिड्स की जो डेंसिटी है वो काफ़ी ज़्यादा होती है क्योंकि सॉलिड्स कॉम्पैक्ट होते हैं, ये कम वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं और इनका मास ज़्यादा होता है, इसीलिए ओवरऑल इनकी डेंसिटी ज़्यादा आती है। यानी डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास अपॉन वॉल्यूम, क्योंकि सॉलिड्स का वॉल्यूम जो कि वॉल्यूम डिनोमिनेटर के अंदर मौजूद है, सॉलिड्स का वॉल्यूम कम होता है क्योंकि ये टाइटली पैक्ड होते हैं और इनका मास बहुत ज़्यादा होता है, तो ओवरऑल इनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, तो इनकी डेंसिटी हाई होती है। अगर लिक्विड्स की बात की जाए तो लिक्विड्स भी कम वॉल्यूम ऑक्यूपाई करते हैं और इनका वेट या इनका मास बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इनकी डेंसिटी भी हाई होती है। आमतौर पे सॉलिड्स की डेंसिटी सबसे हाई होती है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, क्योंकि आइस सॉलिड है और उसकी डेंसिटी कम है, वाटर लिक्विड है उसकी डेंसिटी ज़्यादा है। लेकिन आमतौर पे जनरली सॉलिड्स की डेंसिटी ज़्यादा होती है और लिक्विड्स की डेंसिटी सॉलिड्स के मुकाबले में जनरली कम होती है। Gases क्योंकि बहुत ज़्यादा वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती हैं लेकिन इनका मास बहुत कम होता है, इसीलिए इनकी डेंसिटी बहुत ही कम हो जाती है, नेग्लिजिबल हो जाती है। तो इनकी डेंसिटी में लिख देता हूँ वेरी लो या नेग्लिजिबल। अगर बात करते हैं डिफ्यूजिबिलिटी की, तो Gases की डिफ्यूजिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। डिफ्यूजिबिलिटी का मतलब क्या है? डिफ्यूजन पहले समझते हैं। डिफ्यूजन का मतलब होता है फैलना। डिफ्यूजन एक किसी गैस का आप ऐसे समझ सकते हैं कि डिफ्यूजन का मतलब है फैलना हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन पे। अगर हम परफ्यूम स्प्रे करेंगे तो परफ्यूम की नोजल से परफ्यूम की नोजल से स्प्रे निकलेगा और वो पूरे कमरे के अंदर, पूरे कंटेनर के अंदर फैल जाएगा। तो अगर आप देखेंगे जब परफ्यूम की नोजल से, जो बॉटल है उसकी नोजल से जब परफ्यूम निकलेगा, जो वेपर्स निकलेंगे, उस टाइम पे उस पर्टिकुलर जगह पे उसकी कॉन्सेंट्रेशन बहुत ज़्यादा होगी, लेकिन कंटेनर में कॉन्सेंट्रेशन परफ्यूम की काफ़ी कम है, तो परफ्यूम के मॉलिक्यूल्स हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन की तरफ मूव कर जाएंगे। तो आप इसको ऐसे ले सकते हैं जैसे अगर आपकी जो बाइक है या कोई साइकिल है उसका टायर पंक्चर हो जाता है, तो टायर पंक्चर होने की वजह से जो हवा, जो एयर है टायर के अंदर, जो ट्यूब के अंदर जो एयर है वो होल से निकल के फ़ौरन बाहर की तरफ निकलती है, क्योंकि बाहर का प्रेशर कम है, बाहर एयर कम है और अंदर एयर का प्रेशर ज़्यादा है, तो एयर डिफ्यूज़ हो जाती है, एयर बाहर फैल जाती है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि गैसेस का डिफ्यूजन एक जगह से दूसरी जगह पर फैलने को हम बोलते हैं डिफ्यूजन, और गैसेस की डिफ्यूजिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है। अब डिफ्यूजिबिलिटी और डिफ्यूजन में क्या फ़र्क है, तो ये आप ऐसे समझ सकते हैं, डिफ्यूजन का मतलब है फैलना और डिफ्यूजिबिलिटी का मतलब है उसकी फैलने की कैपेसिटी। जैसे लिक्विड्स भी डिफ्यूज़ होते हैं और गैसेस भी डिफ्यूज़ होती हैं, लेकिन क्योंकि गैसेस की कैपेसिटी ज़्यादा है तो गैसेस की डिफ्यूजिबिलिटी ज़्यादा होगी। लेकिन डिफ्यूजन फिनोमिनन का नाम है, तो फिनोमिना तो दोनों में हो रहा है, लेकिन कैपेसिटी क्योंकि गैस की ज़्यादा है और लिक्विड्स की कम है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि गैसेस की डिफ्यूजन या डिफ्यूजिबिलिटी गैस की बहुत हाई है और लिक्विड्स की जो डिफ्यूजिबिलिटी होती है वो मॉडरेट होती है। और सॉलिड्स की डिफ्यूजिबिलिटी की बात की जाए तो सॉलिड्स की डिफ्यूजिबिलिटी कम होती है, लेकिन सॉलिड्स की डिफ्यूजिबिलिटी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं होती, होती है, बहुत कम होती है। अगर हम इसकी एग्जांपल्स की बात की जा करें तो जैसे कि कोरोजन है, जैसे कि किसी मेटल को जंग लग जाता है तो वो आहिस्ता आहिस्ता स्लोली स्लोली फैलता है। अब किसी मेटल की डिफ्यूजन, किसी मेटल पे जो कोरोजन रेट है वो ज़्यादा होता है और किसी मेटल का कोरोजन रेट कम होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि सॉलिड्स में डिफ्यूजन नहीं होती, होती है। एक एग्जांपल आप और ले सकते हैं, जैसे कि radioactive decay. Radioactive decay होता है लेकिन इसका रेट बहुत कम होता है, इसकी स्पीड बहुत ही स्लो होती है। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि सॉलिड्स में डिफ्यूजिबिलिटी होती है लेकिन बहुत ही कम होती है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया नेग्लिजिबल। अब बात करते हैं कंप्रेसिबिलिटी की। कंप्रेशन मतलब किसी चीज़ को कम कर देना और कम कर मतलब किसी चीज़ को कॉन्ट्रैक्ट कर देना। जैसे कि अगर मेरे पास गैसेस हैं, गैसेस को कॉन्ट्रैक्ट किया जा सकता है, कंप्रेस किया जा सकता है बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करके, या मामूली सा प्रेशर अप्लाई करके भी गैसेस को कंप्रेस किया जा सकता है। लेकिन लिक्विड्स को कंप्रेस करना इतना आसान नहीं होता। लिक्विड्स को कंप्रेस करने के लिए हाइड्रोलिक्स की एग्जांपल ली जा सकती है कि बहुत हाई, बहुत ज़्यादा प्रेशर उसके ऊपर अप्लाई करना पड़ेगा, तब जाके लिक्विड्स थोड़ा कंप्रेस होते हैं, बहुत लिटिल अमाउंट में कंप्रेस होते हैं, और सॉलिड्स को कंप्रेस करना पॉसिबल नहीं है। अब बात करते हैं सॉलिड्स की डिपेंडेंसी की। तो सॉलिड्स के मॉलिक्यूल क्योंकि काफ़ी टाइटली पैक्ड होते हैं, इसीलिए एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं।
अगर लिक्विड्स की बात की जाएगी तो लिक्विड्स के मॉलिक्यूल भी एक दूसरे से क्लोजली पैक्ड होते हैं। क्लोजली पैक्ड होने की वजह से और इनकी इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा होने की वजह से लिक्विड्स के मॉलिक्यूल भी एक दूसरे पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करते हैं। अगर सॉलिड का एक मॉलिक्यूल वाइब्रेट करता है तो अल्टीमेटली दूसरा मॉलिक्यूल भी वाइब्रेट करता है। सिमिलरली लिक्विड का एक मॉलिक्यूल मूव करता है, लेयर बाय लेयर मूव करता है, तो दूसरा मॉलिक्यूल भी मूव करता है। इसीलिए दोनों एक दूसरे, दोनों के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं। अगर गैसेस की बात की जाए तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स के दरमियान में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं होती या बहुत कम होती है, इसीलिए गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे पर डिपेंड नहीं करते हैं। अब बात करते हैं गैसेस की। गैसेस दो टाइप्स की होती हैं, real gases, ideal gases. Ideal gases वो गैसेस जो कि सारे गैस लॉ ओबे करती हैं irrespective of the temperature and pressure. यानी आइडियल गैस, आइडियल गैस वो गैस है, आइडियल गैस वो गैस है, gas which obeys all gas laws, all gas laws at every temperature, at every temperature and pressure. लेकिन अगर बात की जाए रियल गैसेस की तो रियल गैसेस सारे गैस लॉस को ओबे नहीं करती हर टेम्परेचर और प्रेशर पे। Real gases, real gas do not obey, don't obey all gas laws at every temperature and pressure. कहाँ फ़र्क आता है, कहाँ हम एक डिमार्केशन लाइन क्रिएट कर सकते हैं रियल गैसेस और, अ, आइडियल गैसेस के दरमियान में, तो आइए ज़रा समझते हैं। काइनेटिक मॉलिक्यूलर थ्योरी के हिसाब से आपको याद होगा इस चैप्टर के शुरू में मैंने कहा था कि गैसेस के दरमियान में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं होती according to KMT, kinetic molecular theory. अगर गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर दूर होते हैं तो उनके दरमियान में यकीनन कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं होती। लेकिन उस वक्त क्या होगा जब गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब आ जाएंगे? तो ज़रा समझते हैं। अगर हमारे पास गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब आ जाएं, लेट से हाई प्रेशर किया, हाई प्रेशर या लो टेम्परेचर, हाई प्रेशर या लो टेम्परेचर पर गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब करीब आ जाएंगे। तो जब गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब आ जाएंगे तो उनके दरमियान में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन भी डेवलप हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ at high, at high pressure, at high pressure and low temperature real gases, real gases, real gases can have intermolecular force of attraction, intermolecular force of attraction and repulsion as well. So, so real gas don't obey, real gas don't obey all gas laws, all gas laws at high pressure and low temperature. इसको N-, MDCAT के अंदर बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसलिए इसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। All gas laws at high pressure and low temperature. इस सवाल को ऐसे भी पूछा जा सकता है कि रियल गैस कब आइडियल बिहेवियर को ओबे नहीं करती। तो आप ये कह सकते हैं कि आइडियल बिहेवियर को कब ओबे नहीं करती, जब प्रेशर हाई हो और लो टेम्परेचर हो, क्योंकि मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के करीब करीब आ जाएंगे। तो आप यहाँ पर ये लिख सकते हैं, so real gas don't obey all gas laws या don't obey ideal behaviour, ideal behaviour at high pressure and low temperature. लेकिन अगर बात की जाए कि रियल गैस कब आइडियल बिहेवियर फॉलो करती है, तो आइए ज़रा उसको समझते हैं। अगर हमारे पास हाई टेम्परेचर हो, हाई टेम्परेचर हो या लो प्रेशर हो, तो उस सूरत में क्या होगा? हाई टेम्परेचर या लो प्रेशर पे देखें, हाई प्रेशर पे, हाई टेम्परेचर पे क्या होगा? हाई टेम्परेचर पे मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। हाई टेम्परेचर पे मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी, मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, जिससे उनकी स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और वो एक दूसरे से दूर दूर भाग जाएंगे। तो हमारे पास होगा क्या कि high temperature kinetic, high temperature पे काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो स्पीड भी बढ़ जाएगी, वेलोसिटी बढ़ जाएगी, तो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर भागेंगे। Molecules will move, will move away from each other. तो जब मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे तो उनके दरमियान में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन क्रिएट नहीं होगी। सिमिलरली अगर लो प्रेशर की बात की जाए तो लो प्रेशर पे भी गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं। जब गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे तो फिर दोबारा कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या रिपल्जन नहीं होगी। तो हम ये कह सकते हैं at high temperature and low pressure real gas obey, real gas obey ideal behaviour. अब मैं कब से गैस लॉस, गैस लॉस किए जा रहा हूँ, तो एक काम करते हैं, सबसे पहले गैस लॉस को डिस्कस ही क्यों ना कर लें। तो आइए ज़रा गैस लॉस को डिस्कस करते हैं। गैस लॉज में हमारे पास कुछ लॉज हैं, जैसे Boyle's law, Avogadro's law, Charles law, Dalton's law, partial pressure और ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन। तो आइए ज़रा इनको डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बॉयल्स लॉ को डिस्कस करेंगे। बॉयल्स लॉ, बॉयल्स लॉ में बॉयल्स ने ये कहा कि वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है प्रेशर के। किसी भी गैस का वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उस गैस के प्रेशर के। अगर आप प्रेशर बढ़ा देंगे तो वॉल्यूम कम हो जाएगा और अगर आप प्रेशर कम कर देंगे तो वॉल्यूम बढ़ जाएगा। हमारे पास इसको ऐसे लिखा जा सकता है, volume is inversely proportional to pressure. और अगर इसको फर्दर ड्राइव किया जाए तो फर्दर हमारे पास फॉर्मूला निकल के आता है P one V one equals to P two V two. Again ये एन एम डी कैट है तो डेरिवेशन ज़रूरी नहीं है, सिर्फ फॉर्मूला जहन में रख के न्यूमेरिकल सॉल्व किया जा सकता है। अगर बात की जाए चार्ल्स लॉ की, तो चार्ल्स लॉ में ये कहा गया है कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वॉल्यूम खुद ब खुद बढ़ जाएगा और अगर आप टेम्परेचर कम करेंगे तो वॉल्यूम खुद ब खुद कम हो जाएगा। इसको हम कैसे समझ सकते हैं? इसके लिए आप डेली लाइफ में एक एग्जाम्पल ले सकते हैं। आप एक गुब्बारा फुलाइए, जब आप गुब्बारा फुला लेंगे तो आप उसको पहले मेजर कर लें, उसका वॉल्यूम जब आप मेजर कर लेंगे तो आप उसको रेफ्रिजरेटर के अंदर, अपने घर के फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए। दो घंटे के लिए आप उसको फ्रीज़र के अंदर रखें और फिर उसके बाद देखेंगे तो वो गुब्बारा, उसका वॉल्यूम श्रिंक हो जाएगा। क्यों श्रिंक हो जाएगा? क्योंकि जब रेफ्रिजरेटर में टेम्परेचर कम होगा तो वॉल्यूम खुद ब खुद कम हो जाएगा। इसको ज़रूर करके देखिएगा। सिमिलरली हमारे गैस के सिलेंडर्स क्यों फटते हैं, क्यों ब्लास्ट होता है गैस के सिलेंडर्स के अंदर, इसको ज़रा समझते हैं। अगर हम गैसेस के मॉलिक्यूल्स की बात की जाए करें तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स का एक बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है। अगर हम गैसेस के मॉलिक्यूल्स को कंप्रेस करते हैं सिलेंडर के अंदर तो बहुत ज़्यादा मॉलिक्यूल्स कम जगह ऑक्यूपाई करते हैं। यानी अगर आप उनका वॉल्यूम कम कर देते हैं, बहुत सारे गैस के मॉलिक्यूल्स को कंप्रेस करके उनका वॉल्यूम कम करके एक सिलेंडर के अंदर उनको ऑक्यूपाई कर देते हैं, तो अल्टीमेटली उनका प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप गैसेस के सिलेंडर को उनकी कैपेसिटी से ज़्यादा फिलअप करेंगे तो गैसेस का जो प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिसकी वजह से सिलेंडर ब्लास्ट हो सकते हैं। तो यहाँ पे बॉयल्स लॉ की एप्लीकेशन हमें साफ दिखती है। अगर हम बात करें चार्ल्स लॉ को कंटिन्यू रखते हुए, वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, तो अगर आप इसको ड्राइव करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला निकल के आएगा V one upon T one बराबर होता है किस चीज़ के, V two upon T two के। सिमिलरली एवोगाड्रोस लॉ की अगर हम बात करते हैं तो एवोगाड्रोस लॉ पे, एवोगाड्रोस लॉ में आप ये समझ सकते हैं कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मोल्स के। जितने ज़्यादा नंबर ऑफ मोल्स होंगे उस गैस का वॉल्यूम उतना ही ज़्यादा होगा। अगर किसी गैस के मोल्स की तादाद ज़्यादा है तो उस गैस का वॉल्यूम भी बढ़ जाएगा। अगर किसी गैस के मोल्स की तादाद कम है तो अल्टीमेटली वॉल्यूम कम हो जाएगा। लेकिन ये बात इतनी ख़ास नहीं है जितनी ख़ास एक और बात है। एवोगाड्रोस लॉ का जो सेकंड स्टेटमेंट है वो सेकंड स्टेटमेंट सेकंड स्टेटमेंट में कहता है कि अगर दो या दो से ज़्यादा गैसेस का इक्वल वॉल्यूम हो तो उनके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बराबर होंगे। यहाँ पर ये स्टेटमेंट लिख देता हूँ, equal volume, equal volume of two or more gases, equal volume of two or more gases contains equal number of molecules। यानी कि अगर अगर हमारे पास एक गैस है मीथेन गैस और एक और गैस है हाइड्रोजन गैस, हमने दो एग्जांपल्स लेनी। अगर हमारे पास मीथेन गैस के भी टू मोल्स हैं और हमारे पास हाइड्रोजन गैस के भी टू मोल्स हैं, तो अल्टीमेटली इनके मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे? इनके मॉलिक्यूल्स टू को मल्टीप्लाई कर लीजिए six point zero two exponential twenty three से, तो हमारे पास इनके मॉलिक्यूल्स की तादाद आ जाएगी twelve point zero four exponential twenty three. अगर यहाँ पे भी टू मोल्स हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा twelve point zero four exponential twenty three molecules. तो हमें इतना समझ में आ गया कि अगर दो गैसेस के मोल सेम होंगे तो उनके मॉलिक्यूल्स भी सेम होंगे। लेकिन अगर आप बात करें दो गैसेस के, दोनों गैसेस के वॉल्यूम्स की, तो अगर दोनों गैसेस के वॉल्यूम सेम है तो क्या होगा ज़रा देखते हैं। लेट्स से हमारे पास मीथेन गैस है, तो मीथेन गैस का वॉल्यूम है 44.8 decimetre cube at standard temperature and pressure. हमारे पास हाइड्रोजन गैस का वॉल्यूम कितना है? हाइड्रोजन गैस का वॉल्यूम है 44.8 decimetre cube at standard temperature and pressure. दोनों गैसेस का वॉल्यूम सेम है यहाँ पर। अगर आप यहाँ पे मोल्स निकालेंगे तो मोल्स निकालने का फॉर्मूला हमने पढ़ा था, वो फॉर्मूला क्या था कि वॉल्यूम को डिवाइड कर दिया जाए मोलर वॉल्यूम से, और मोलर वॉल्यूम होता है 22.4, तो नंबर ऑफ मोल्स निकलेंगे हमारे पास टू। और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे नंबर ऑफ मोल्स यहाँ पे भी 44.8 को 22.4 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे भी नंबर ऑफ मोल्स आ जाएंगे हमारे पास टू। दोनों जगह पे दो दो मोल्स आ गए। अगर आपने देखा इक्वल वॉल्यूम है तो इक्वल वॉल्यूम होने की वजह से नंबर ऑफ मोल्स सेम आए। इक्वल वॉल्यूम्स होने की वजह से नंबर ऑफ मोल्स क्या आए, सेम आए। जब नंबर ऑफ मोल सेम आए तो दोनों के मॉलिक्यूल्स भी क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। तो आपको एवोगाड्रोस लॉ की जो सेकंड स्टेटमेंट में वो समझ आ गई होगी कि अगर दो गैसेस का वॉल्यूम इक्वल होगा तो दोनों गैसेस के नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स भी इक्वल होंगे। एवोगाड्रोस लॉ की अगर हमने बात करी तो एवोगाड्रोस लॉ में ये कहा था कि वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है नंबर ऑफ मोल्स के। अगर आप वॉल्यूम बढ़ाएंगे तो नंबर ऑफ मोल्स बढ़ेंगे, या अगर आप नंबर ऑफ मोल्स को कम करेंगे तो वॉल्यूम अल्टीमेटली कम हो जाएगा, क्योंकि डायरेक्ट रिलेशन है। अगर आप इसको ड्राइव करेंगे तो हमारे पास जो फॉर्मूला आएगा वो फॉर्मूला हो जाएगा V one upon N one equals to V two upon N two. अब एवोगाड्रोस लॉ से बढ़ के आगे की तरफ चलते हैं। हमारे पास एक इक्वेशन है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है समझना, वो है general gas equation. General gas equation क्या है?
General gas equation is the combination is the combination of general gas equation is the combination of all gas laws, सारे गैस लॉस का कॉम्बिनेशन है ये। जैसे कि वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है प्रेशर के, वॉल्यूम इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टेम्परेचर के, और वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है नंबर ऑफ मोल्स के। अगर आप तीनों को कंबाइन कर देंगे तो हमारे पास फॉर्मूला हो जाएगा one upon P multiply by T multiply by N. अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास फॉर्मूला आ जाएगा P V equals to N R T. P V equals to N R T का फॉर्मूला हम दोबारा डिस्कस करेंगे न्यूमेरिकल्स के अंदर किसी और वीडियो के अंदर। फिलहाल बात करते हैं आर की। R is called general gas constant और आर की वैल्यू होती है zero point zero eight two one, zero point zero eight two one decimetre cube atmospheric mole inverse kelvin inverse, ये इसका पूरा यूनिट है। सिमिलरली आर की एक और वैल्यू होती है एसआई यूनिट्स में, आर की वैल्यू होती है eight point three one four joule mole inverse kelvin inverse. अच्छा, अगर बात करते हैं आर के बाद, अगर हम लोग बात करते हैं बेटा प्रेशर्स की, तो प्रेशर के यूनिट्स बहुत ज़्यादा हैं और उन यूनिट्स की कन्वर्जन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आइए ज़रा पहले प्रेशर्स की बात कर लेते हैं, प्रेशर के यूनिट्स की बात कर लेते हैं। Units of pressure, units of pressure में सबसे पहला प्रेशर, सबसे पहला यूनिट ऐसा यूनिट वो है न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर, जिसको पास्कल कहा जाता है। न्यूटन अपॉन मीटर स्क्वायर जिसको कहा जाता है पास्कल। सिमिलरली प्रेशर का एक और यूनिट है वो है एटमॉस्फेरिक। प्रेशर का तीसरा यूनिट है टॉर, चौथा है मिलीमीटर ऑफ एच जी, पांचवा यूनिट है बार और छठा यूनिट है प्रेशर का pounds per square inch P S I. In इन यूनिट्स की एक दूसरे में कन्वर्जन भी समझ लेते हैं, ये बड़ी इंपॉर्टेंट कन्वर्जन है। अगर हम बात करते हैं वन एटमॉस्फेरिक की, तो वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है one zero one three sixty five pascal के। इसको आप one zero one, one zero one three sixty five newton upon metre square भी कह सकते हैं। सिमिलरली अगर हम बात करते हैं वन एटमॉस्फेरिक की, तो वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है सेवन सिक्सटी टॉर की, सेवन सिक्सटी टॉर के बराबर होता है एक एटमॉस्फेरिक। अगर हम वन एटमॉस्फेरिक की फर्दर बात करें तो वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है seven sixty millimetre of H G के। आपने गौर किया होगा कि वन एटमॉस्फेरिक सेवन सिक्सटी, सेवन सिक्सटी टॉर के भी बराबर है और one atmospheric seven sixty millimetre of H G के भी बराबर है। इसका मतलब कि one torr one millimetre of H G के बराबर है। यहाँ पर मैं ये लिख सकता हूँ कि वन टॉर, वन टॉर बराबर है वन मिलीमीटर ऑफ एच जी के। अगर बात की जाए वन एटमॉस्फेरिक की फर्दर, तो वन एटमॉस्फेरिक बराबर होता है 14.7 पी एस आई के। ये कुछ ऐसी इंपॉर्टेंट कन्वर्जन्स हैं जो कि आपसे एम सी क्यूज़ के अंदर पूछी जा सकती हैं, तो इनका ख्याल रखिएगा। अब ज़रा आगे बढ़ते हैं।
Dalton's law of partial pressure पे। Dalton's law of partial pressure, Dalton's law of partial pressure यह कहता है कि अगर एक सिलेंडर में बहुत ज़्यादा नॉन रिएक्टिव गैसेस हैं, यानी कि ऐसी गैसेस जो एक दूसरे से रिएक्ट करके कंपाउंड फॉर्म नहीं करती, अगर उन गैसेस की बात की जाएगी तो उन गैसेस का अपना अपना एक इंडिविजुअल प्रेशर होगा। अगर उन सारे इंडिविजुअल प्रेशर्स को ऐड कर लिया जाए तो आपके पास टोटल प्रेशर निकल आएगा। यानी Dalton's law of partial pressure के हिसाब से total pressure, total pressure of two और टू और मोर नॉन रिएक्टिंग गैसेस, ये नॉन रिएक्टिंग बड़ा इंपॉर्टेंट है, non reacting gases is the sum of, is the sum of all the pressures, all the individual pressures, all the individual pre-, individual pressures of the gases in a mixture. आसान अल्फाज में अगर हमारे पास चार गैसेस हैं तो चारों गैसेस का अपना अपना एक इंडिविजुअल प्रेशर होगा। अगर उन चारों प्रेशर्स को ऐड कर दिया जाए तो टोटल प्रेशर निकल आएगा। अब आप सोचेंगे कि ये कौन सी कमाल की बात हुई, तो बेटा ये वाकई कमाल की बात है। इसको ज़रा समझते हैं कि क्यों। क्योंकि हमारे पास अगर एक सिलेंडर के अंदर ऐसी गैसेस हैं जो कि एक दूसरे से रिएक्ट नहीं कर रही, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक सिलेंडर बनाया है, यहाँ पे बहुत सारी गैसेस हैं जिनको मैंने डिफरेंट डिफरेंट कलर से शो किया है। अगर ये गैसेस एक दूसरे से रिएक्ट कर जाएंगी तो होगा क्या कि ये कंपाउंड बना लेंगी, और जब कंपाउंड बना लेंगी तो ये इसका मतलब गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से अट्रैक्ट हो रहे हैं, अट्रैक्ट हो रहे हैं तो ये सिलेंडर के मिडल में रहेंगे और एक दूसरे से ज़्यादा टकराएंगे नहीं क्योंकि ये कंपाउंड फॉर्म करते जाएंगे। लेकिन अगर ये गैसेस के मॉलिक्यूल एक दूसरे से रिएक्ट नहीं करेंगी, ये नॉन रिएक्टिंग गैसेस के मॉलिक्यूल्स होंगे, तो ये क्या करेंगे, एक दूसरे से कोलाइड करेंगे। फिर ये एक दूसरे से कोलाइड करने के बाद सिलेंडर की वॉल से कोलाइड करेंगे। जब ये सिलेंडर की वॉल से कोलाइड करेंगे तो होगा क्या कि सिलेंडर की वॉल्स पे प्रेशर जनरेट करेंगे। तो जितनी कोलिजन्स होंगी उतना ज़्यादा प्रेशर डेवलप होगा और कोलिजन्स उतनी ही होंगी जितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे। इसका सीधा साधा मतलब ये है कि अगर नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से रिएक्ट नहीं करते तो बराबर रहेंगे। जब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स बराबर रहेंगे तो नंबर ऑफ अफेक्टिव कोलिजन्स भी काउंट की जा सकती हैं, और जब नंबर ऑफ अफेक्टिव कोलिजन्स पता लग जाएंगी तो टोटल प्रेशर भी काउंट कर लिया जाएगा। इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि अगर मीथेन गैस का अपना इंडिविजुअल प्रेशर है जो कि उसके मॉलिक्यूल्स की मदद से, उनकी मॉलिक्यूल्स की कोलिजन की वजह से प्रोड्यूस हुआ है, तो हाइड्रोजन गैस के मॉलिक्यूल्स की कोलिजन की वजह से भी उसका प्रेशर देखा जा सकता है। सिमिलरली ऑक्सीजन गैस का, फिर नाइट्रोजन गैस का, ये चारों गैसेस आपस में नॉन रिएक्टिंग है।
जब ये चारों नॉन रिएक्टिंग गैसेस एक दूसरे से कोलाइड करेंगी और फिर वॉल ऑफ कंटेनर से कोलाइड करेंगी तो बहुत ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप करेंगी और इस प्रेशर को मैं टोटल प्रेशर कह सकता हूँ। मैथमेटिकली टोटल प्रेशर बराबर होता है सारी गैसेस के प्रेशर के सम के, तो पी टी बराबर हो गया P one plus P two plus P three plus P four. अब आप कहेंगे कि अगर हमें टोटल प्रेशर पता लग जाए तो क्या पार्शियल प्रेशर मालूम किया जा सकता है? हमें इतना तो समझ में आ गया कि अगर सारी गैसेस का प्रेशर पता है तो हम टोटल प्रेशर निकाल सकते हैं, लेकिन उस वक्त क्या जब हमें किसी गैस का प्रेशर ही ना पता हो, किसी गैस का इंडिविजुअल प्रेशर ना पता हो लेकिन टोटल प्रेशर पता हो, तो इसका बहुत आसान तरीका है। देखें, टोटल प्रेशर नापने की एक डिवाइस होती है जिसका नाम होता है बैरोमीटर। आप बैरोमीटर से किसी भी गैस का प्रेशर मालूम कर सकते हैं। जैसे कि आपने टायर वाले के पास देखा होगा, जो टायर के अंदर ट्यूब भरते हैं उनके पास एक डिवाइस होती है जिससे वो गैस का प्रेशर नाप लेते हैं। अब जब वो गैस का प्रेशर नापते हैं तो उसके अंदर टोटल प्रेशर उनको पता लग जाता है। जब वो टोटल प्रेशर एक बार आपको पता लग गया तो आपको पता होना चाहिए कि अंदर गैसेस के कितने मॉलिक्यूल्स हैं और कौन सी गैस के कितने मॉलिक्यूल्स हैं। तो उस टोटल प्रेशर की मदद से और नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की मदद से आप किसी एक स्पेसिफिक गैस का पार्शियल प्रेशर मालूम कर सकते हैं। इसको अभी हम अभी न्यूमेरिकल्स के अंदर डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बात करूं, सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं। किसी गैस का पार्शियल प्रेशर निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? Partial pressure divided by total pressure बराबर होता है number of moles of gas divided by total number of moles के। अगर मैं एग्जांपल के तौर पर बात करता हूं कि हमारी जो एयर है, जो हमारी एटमॉस्फेरिक एयर है, हमारी एटमॉस्फेरिक एयर में ऑक्सीजन गैस की तादाद है, ऑक्सीजन की तादाद है 21% तक ऑलमोस्ट। हम इसको राउंड ऑफ में 20% कर लेंगे। नाइट्रोजन गैस की तादाद है 78% और कार्बन डाइऑक्साइड की तादाद है, कार्बन डाइऑक्साइड की जो परसेंटेज है वो है लेस देन 1%। अगर मैं फ़िलहाल कार्बन डाइऑक्साइड गैस को for the sake of simplicity ignore कर देता हूँ और इनको राउंड ऑफ कर लेता हूँ तो नाइट्रोजन गैस की तादाद हो जाएगी 80% और ऑक्सीजन गैस की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी परसेंट। तो आइए ज़रा इसको कैलकुलेट करते हैं। नाइट्रोजन गैस का प्रेशर मालूम करते हैं और हमारी ऑक्सीजन गैस जो एटमॉस्फेरिक एयर के अंदर है उसका प्रेशर।